वक्रतुण्डं महाकाय सूर्यकोटि संप्रभं निर्विघ्न कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। हेलो फ्रेंड्स, क्या आप अच्छा नेता या प्रशासक बनना चाहते हैं? तो चलिए आज गणेश जी से सीखते हैं। गणेश जी पुराणों के मुताबिक शिव पार्वती के पुत्र हैं और उनका नाम गणेश यानी गण प्लस ईश, गणाध्यक्ष यानी गणों का अध्यक्ष, गणराज गण का राजा, Ganesh मंगल मूर्ति प्रथम पूज्य विघ्नहर्ता हैं। आज समझते हैं कि उन्होंने अपने आप को प्रथम पूज्य कैसे बनवाया या प्रशासक और नेता बनने के लिए गणेश जी हमारे आदर्श कैसे बने। यदि गणेश जी के इन गुणों को हम ग्रहण कर लें तो हम अपने स्थान पर ही नहीं, लोगों के दिलों पर भी राज कर सकते हैं। गणेश जी की मूर्ति को यदि ध्यान से देखा जाए तो बहुत अजीब लगता है कि मनुष्य का शरीर, हाथी का सिर, चार हाथ, मोटा पेट, लंबे कान और वाहन के रूप में मूषक। लेकिन जब हम गणेश जी को ध्यान से देखें तो समझ में आता है कि कैसे उनमें नेतृत्व के गुण हैं। उनका हर अंग ज्ञान की पाठशाला है। गणेश जी का सिर हाथी का है, बड़ा है, बड़ा माथा कुशाग्र बुद्धि, अंडरस्टैंडिंग, क्लियर थिंकिंग, नेतृत्व करने की क्षमता को दिखाता है। हाथी बड़े से बड़े पेड़ को भी उखाड़ सकता है और छोटे से घास के ब्लेड को भी उठा सकता है। अपनी सोच को बड़ा बनाए रखें। छोटी छोटी सोच पर समय खराब करने की बजाय अपने आसपास के लोगों को सही छंटनी करें। गणेश जी की आंखें छोटी हैं, जो सिखाती हैं कि हर चीज को सूक्ष्मता से देखें, क्योंकि ये चिंतनशील गंभीर चरित्र को दिखाती हैं। और उसके बाद ही निर्णय को लें। ऐसा करने वाला इंसान कभी धोखा नहीं खाता है। गणेश जी के कान लंबे हैं, उनको गजकर्ण या सूपकर्ण कहा जाता है। सुनते हैं सबकी, लेकिन बुद्धि से निर्णय लेते हैं। बड़े कान हमेशा चौकन्ना रहने का संकेत देते हैं। उनके सूप जैसे कान ये शिक्षा देते हैं कि जैसे सूप बुरी चीजों को छान कर अलग कर देता है, उसी तरह जो भी बुरी बातें कान तक पहुंचती हैं उन्हें बाहर छोड़ दें, उनको अपने अंदर ना आने दें। एक प्रशासक और नेता के पास लोग आकर चुगली करते हैं, निंदा करते हैं, पर आप अपने अंदर उतना ही आने दें जो सही है। गणेश जी की सूंड हमेशा हिलती डुलती रहती है, जो उनके हर पल सक्रिय रहने की तरफ संकेत करती है।
जो व्यक्ति ऐसा करता है, दुख और गरीबी उसके पास नहीं आती। आपको प्रशासन या राजनीति में सक्रिय रहना पड़ता है। आपकी पूछ तभी तक है जब तक आप सक्रिय हैं, वरना खत्म। सूंड की सक्रियता यह भी सिखाती है कि वक्त के हिसाब से ढल जाएँ और सफलता के लिए कोई भी शॉर्टकट नहीं है। ये मज़बूत भी है और इसमें कौशल भी है जो हंस की तरह दूध से पानी और दूध अलग अलग कर देता है। गणेश जी का पेट देखिए, बहुत बड़ा है। इसी कारण उनका नाम लंबोदर भी है। इसका मतलब है कि हर अच्छी बुरी चीज़ को पचा जाते हैं और सूझबूझ से निर्णय लेते हैं। नेता के पास भी हर तरीके के लोग आते हैं। यदि वे एक की बात दूसरे को बताने लगे तो वो कभी आगे नहीं बढ़ सकता है। बहुत सारी कड़वी बातें पचानी पड़ती हैं। जो व्यक्ति ऐसा कर लेता है, खुशहाल रहता है और सफल रहता है। गणेश जी का दांत एक है। कहते हैं कि बाल्यकाल में युद्ध में परशुराम जी ने उनका दांत तोड़ दिया था। लेकिन एक दूसरी कहानी और भी आती है कि महर्षि वेदव्यास जी ने महाभारत लिखने के लिए उनको न्योता दिया था। लेकिन उसमें एक शर्त थी कि आप समझ के लिखेंगे और बिना रुके लिखेंगे। इसलिए जब पंख वाला पेन टूट गया तो गणेश जी ने वो टूटा दांत काम लिया और ये भी दिखा दिया कि किस तरीके से खराब चीज़ों का भी सदुपयोग किया जा सकता है और किस तरीके से बिना रुके काम करना है। यदि देश या समाज के लिए आपको बड़ा करने का वक्त आए तो छोटी छोटी खुशियों का त्याग करना पड़ता है। और दांत ये भी सिखाता है कि सबसे पहले कर्म को पूर्ण करें। गणेश जी के चार हाथ हैं, एक में फरसा है, रास्ते में आने वाली हर बाधा को काट सकते हैं। एक हाथ में अंकुश है कि ज़िंदगी में सत्ता आने पर मनमौजी नहीं बने, बल्कि भावनाओं पर अंकुश रखें और प्रजा पर अनुशासन के द्वारा ही काबू पाया जा सकता है। एक हाथ वरदान की मुद्रा में होता है, जो सिखाता है कि जो आपके काम करते हैं उनका ध्यान रखना आपका कर्तव्य है। इसलिए गणेश जी मांगने के अनुसार नहीं, बल्कि ज़रूरत के मुताबिक देते हैं। एक हाथ में लड्डू है, जो अपने अंदर की जागरूकता, आत्मा की मिठास को दिखाता है। कहीं कहीं ऊपर से आपको कड़क भी बनना पड़ता है, लेकिन आपके स्वभाव की मिठास, वाणी की मिठास ही आपको आगे लेकर जाती है। गणेश जी के दोनों पैर अलग अलग मुद्रा में रहते हैं। एक ज़मीन पर है और दूसरा घुटनों पर है, जो सिखाता है कि प्रशासक या नेता चाहे कितनी ही ऊंचाई को छू ले, लेकिन जमीनी हकीकत से और अपने लोगों से जुड़ा रहे।
उनका वाहन मूषक है, जो लालच, चतुराई, डर, कमज़ोरी, इच्छाओं का प्रतीक है। लेकिन गणेश जी उस पर सवारी करते हैं, उसके ऊपर बैठते हैं, जो ये बताता है कि किसी भी प्रशासक को इच्छाओं का गुलाम नहीं बनना, लेकिन अपने आत्मसम्मान की रक्षा करें। एक कहानी आती है कि एक बार विष्णु जी लक्ष्मी जी को ब्याहने के लिए बारात लेकर कुंदनपुर जा रहे थे। गणेश जी के रूप को देखते हुए सभी के कहने पर उनको बारात में नहीं ले जाया गया और स्वर्गलोक में छोड़ दिया गया। जब नारद जी से यह बात पता चली तो उन्होंने चूहों की मदद ली और पूरा रास्ता चूहों ने कुरेद कर नरम कर दिया। तब एक किसान आया, उसने रथ को धंसने से बचाया और कहा, जय श्री गणेश। तो सबको याद आ गई कि गणेश के बिना हमारा कार्य संभव नहीं है। तो ये जो दिखाता है कि एक नेता को जब कोई नीचे दिखाने की कोशिश करे तो अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए उसको लड़ाई भी करनी चाहिए। चूहे के सामने प्रसाद भी पड़ा है, लेकिन खाने की बजाय वह ऊपर देखता है। लालच पर विजय पानी है। लालच आएँगे, लेकिन कर्म की तरफ़ अग्रसर रहें, क्योंकि एक बार आप लालच छोड़ते हैं तो आपकी विश्वसनीयता बढ़ती है और फिर उसके बाद अपने आप धन आता है, रिद्धि सिद्धि आती है। गणेश जी ने दिखाया कि नेता के माफ करने का गुण होना चाहिए। एक बार चंद्र ग्रह ने उनको मोटापे और खाने पर मजाक बनाया। उन्होंने श्राप दिया कि चंद्र दिखाई ना दे, लेकिन माफी मांगने पर उसे माफ किया और एक दिन के लिए दिखाई नहीं देगा। क्रोध हमारे लिए खराब है, लेकिन उस पर काबू पाकर ही हम महान बनते हैं। गणेश जी ने यह भी दिखा दिया कि माँ बाप से बड़ा कोई नहीं है। शिव पार्वती ने जब देवताओं को ब्रह्मांड भ्रमण के लिए कहा तो सभी अपने वाहनों पर चले गए, लेकिन गणेश जी को मालूम था कि वे मूषक पर ऐसा नहीं कर सकते, इसलिए उन्होंने माता पिता की ही सात परिक्रमा कर ली और बाजी जीत ली। एक नेता प्रशासक के लिए ये सबक है कि अपने रिसोर्सेज को आंक कर उसका अपनी बुद्धि से सफलतापूर्ण प्रयोग करे और तभी वो सफलता को पाएगा। उनकी दो पत्नियाँ दिखाई देती हैं, रिद्धि और सिद्धि। जब प्रशासक या नेता गणेश जी के ये सारे गुण हासिल कर लेता है तो रिद्धि सिद्धि अपने आप आ जाती है, धन भी आता है, अपार शक्ति भी आती है, सत्ता भी आती है। हम सिर्फ मूर्ति की पूजा नहीं करके गणेश जी के गुणों को अपने जीवन में उतार लें तो हम लोगों पर राज कर सकते हैं। करके तो देखिए। जय श्री गणेश। कृतुंडम महा।